गुड मॉर्णिक आप सभी आई हो पॉल आर वेरी गूड तो जम करेंगे जिक्की का कोशी नंबर 87 एंड कोशी नंबर 88 दोने कोशिए जो बहुत हमानचे पदेश की हिस्टी से लिटेड है और काफी इंटरस्टिंग कोशिण है आज हम बात करेंगे चंबा की हिस्टी के बा चंपा बत्चिंग चंपादेबी नहीं होगा चंपादेवि नहीं होगा चंपा चंपादेवि नहीं होगा चंपादेवसु से म में तो सुई मेूद बिया वहाinea congressional पिर झाली है ठीक है सुवी में लाब याद रोखे किन की याद में लगता है नैना देवी किसकी पतनी थी साहिल प्रूबन की पतनी थी आखे उसने क्या किया उसने भार्मोर को जबो है नी राजदानी मना इस वी में तो भार्मोर जो इसकल बहुन के नाम से परसीदंढे तो तो बहुत सारे राज याए जैसे जब या मड़ी मेस मंदिर हो गया तो ये सारे मंदिर जबो सारे तो नहीं लेकिन बो की बहुत मंदिर जबो इसने बनाई किसे मेरू बर्मन ने जैसे और भी कई सारे राजा रहें जिसमें की एक लक्षमी बर्मन भर्मन भी थे ठीक है उसके बेटे मुसान भर्मन भर्मन भी थे पर जब खिरातों ने हमला किया तो उनकी रानी जब गुफा में रुकी गुफा में रहने लगे उन्होंने बेटे को जन्म दिया तो जब मुसान लक्समी बर्मन जब कुछ ताइम के बाद जब वहां पे आये तो उन्होंने देखा कि जो बेटा हुआ है कर रहे है उसके बेटे की रक्सा तो इसलिए जब उन्हें बेटे का नाम रख लेह और बाद करें कि जिसका नाम जब दस पुत्तर और एक पुत्री थी एक पुत्री थी जिसका नाम जोबुँट चम्पा बती था जिनकी और इनकी पत्री के नाम ने नर्ड भी था जिसके बारे में आपको उता दिया कि उन्हें की आदमें जो वो सुही मेला भी लगता है तो अपने जो कोशी नहीं होगा इसका सही अंसर हो जाएगा भी चम्पा किया था नगर कोट पराक्रमन किया था और नगर कोट जो भी मंदीर था वहां पर वहां पर जो भी धन था जो भी धन था उसको जोबो लूट लिया था तो इस तो उसने जब नगर कोट जो उसके कंट्रोल में था तो उसने जब कई सारे हिंदू राजाओं को परजित कर लिया था तो अगरा इतियास के बारे में थोड़ा साप होता हूं तो यूंच सांक जो एक चीन ही आती था तो वह जो जो नाइन 6A44 में जब मतलint की इस टाइम जब हरसवार्धन war мор nerves का सांक ताइम उस ने किया उस्टे वह करें पलद ही और तो यूथ जब सबसे पुरानी ठिरहसत थ ही एभी कोचलता जिसकी राजधनी नगर्कोठी तो इस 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 इप Mary शु голос Чंद की थी महाभesting युद में dado सु सुनौ मादब कर त ही प्युक्त है विए माध यहाद सुसरौ चंदल ने कांग कर वार का निर्मानाल वाइब उसने कांगड़ के लिए और 2009 में आपको मैंने बता दिया कि क्या क्या हुआ और अगर इसके बारे में कांगड़ा की बात करें तो यहां पर जो वह एक मंदीर है जो मस्रूर रॉककर्ट मंदीर है जो की पथर को तोड़ करके बनाया गया है तो वह उस टाइम ही बना अगर हम इसकी बात करें जैसे की जीलों की तो पॉंक जील है जो कि क्रेरी जील है डल जील है जो की एक प्रक्रिक्टिक जील है तो इसके बारे में भी आप याद रखिए तो आई हो पाप संज़के होंगे कोशी नंबर सेकिंड का जो सही अंसर है वो होजाएगा C और कोश ky for listening and have a nice day